नमस्कार दोस्तों, मैं वृंदा स्वागत करती हूँ आप सभी का maitri boutique के एक और नए डिज़ाइन की वीडियो में। आज हम बेहद खूबसूरत सा neck design बनाने वाले हैं, जिसको आप kurti में, फ्रॉक में, किसी में भी आसानी से बना सकते हैं। स्टाइलिश kurti में बहुत सुंदर लगेगा। देखिए, हमने ये kurti के पार्ट को कट करके रखा हुआ है। यहाँ पर हमारा जो मेजरमेंट है, शोल्डर रखा हुआ है thirteen and half inch, arm hole को इससे आधा इंच ज़्यादा रखा है और नीचे से एक कट है क्योंकि हमने सैंपल के तौर पर लिया है सिर्फ डिज़ाइन को दिखाने के लिए। एक पट्टी हमें लेनी है डिज़ाइन बनाने के लिए, जिसको आप मेजरमेंट देख सकते हैं। डबल फोल्ड करने के बाद चौड़ाई लगभग पंद्रह इंच और इसकी ये लंबाई है लगभग चार इंच। इस पट्टी में हमें बहुत ही छोटी छोटी प्लेट्स बनानी है, देखिए कुछ इस तरह से। और ये डिज़ाइन आपको जिस तरीके से हम बता रहे हैं, सबसे आसान तरीका है इसका बनाने का, इससे आसान कोई तरीका आपको नहीं मिलेगा। तो आप प्लीज़ रिक्वेस्ट है इस वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखिएगा। देखिए इस तरह से हम बना देंगे। आप चाहे तो नाइफ़ की मदद से या फिर अपने कटर की मदद से भी बना सकते हैं। मैंने उसका भी आपको तरीका बताया हुआ है, नहीं तो बहुत ही सिंपल इस तरह से आपको इन सभी प्लेट्स को बना देना है। दोस्तों और भी बहुत सारे डिज़ाइन हम आपके लिए लाते रहते हैं, तो उनको भी एक बार हमारे चैनल पर आप देखिएगा जरूर अगर आप नए हैं हमारे चैनल पर। देखिए नीचे से इसको फोल्ड करना है अंदर की तरफ, ये जरूर करना है आपको। और फिर इसके सीधे यहाँ पर इसको सिलाई लगानी है। देखिए यहाँ पर इसको फोल्ड करते हुए सिलाई लगानी है, ये बात आप ज़रूर ध्यान रखें। अब जो दूसरी वाली साइड है उसकी जो प्लेट्स है ऑटोमेटिकली आपको इसी में बनाने हैं जो पहले हमने बनाई है इसी के साथ साथ। तो इनको आपको प्रेस कर देना है पहले ताकि अच्छे से बन जाए हमारी। तो प्रेस करने के बाद कुछ इस तरह से सेट हो जाएंगी। तो अब दूसरी साइड बनाना इनको बहुत ही आसान हो जाएगा और बिल्कुल जो इक्वल है हमारी प्लेट्स वो आ जाएंगी और ये अच्छे से फिक्स भी हो जाएंगी। तो देखिए हमने इसको तैयार तो कर दिया है, लेकिन इसकी मेजरमेंट आपको बता देते हैं। तो ये हमने तैयार किया है लगभग 14 इंच तक इसको हमने तैयार कर लिया है, इतना ही आपका होना चाहिए लगभग। इसी तरह का एक दूसरा पीस हमने तैयार कर दिया। दो पीस हमें यहाँ पर चाहिए होंगे गले के अकॉर्डिंग। देखिए अब इनमें डिज़ाइन बनाना है तो डिज़ाइन के लिए कुछ इस तरह के चौकोर पीस आपको लेने हैं जिनकी मेजरमेंट है लगभग 2.25 इंच दोनों ही साइड। इनको इस तरह से कॉर्नर से फोल्ड करना है और देखिए डबल फोल्ड करने के बाद ये जो ये साइड है ओपन वाले, इसको इस तरह से फोल्ड कर देना है दोनों को ही। तो कुछ इस तरह का हमारा एक छोटा सा डिज़ाइन बन जाएगा। इस तरह के हमने काफ़ी सारे पोर्शन पहले ही तैयार करके रख लिए हैं और प्रेस की मदद से इनको सेट कर दिया है। तो इनको भी साइड कर देते हैं और एक एक करके इनको इनके साथ लगाते हैं। तो जो हमारी सिलाई लगाई थी उसको नीचे की तरफ रखना है साइड को, और यहाँ से हमें इन सभी को लगाना शुरू करना है और इनको बिल्कुल सटा करके लगाएंगे। ये देखिए थोड़ा ही मार्जिन छोड़ेंगे, ज़्यादा मार्जिन ना छोड़ें, और ऊपर तक इन सभी को आपको लगा देना है।
तो ये हमारे गले के बीचों बीच आएंगे। ये देखिए, ये तैयार हो गया है। अब जो दूसरा वाला पोर्शन हमने तैयार किया था उसको इसके ऊपर रख देना है इस तरह से। जो फिनिशिंग वाली साइड है वो अंदर की तरफ है और यहाँ से इसको सील देंगे तो ये दोनों ही आपस में अटैच हो जाएंगे। ये देखिए, अब इनको हम ओपन करेंगे और ओपन करने के बाद देखिए इस तरह से इसको पलट देना है एक साइड और बिल्कुल यहाँ इसके किनारे से होते हुए सिलाई लगानी है। तो ये इस तरह का कुछ हमारा पोर्शन बन करके तैयार हो जाएगा। देखिए काफ़ी खूबसूरत लग रहा है और बहुत ही आसान था इसको बनाना। देखिए तैयार करने के बाद अब आपको नीचे वाली साइड में जो हमने ये पीस बनाए थे ट्रायंगल वाले, इनको लगा देना है। कुछ इस तरह से स्टा करके लगा देंगे। देखिए चार से पाँच पीस हमारे यहाँ पर लगेंगे तो इनको भी हमें यहाँ पर लगा देना है। देखिए कुछ इस तरह से हमारे आ जाएंगे और दोनों ही साइड इसके थोड़े थोड़े हमने स्पेस छोड़ दिया है क्योंकि यहाँ पर हमारी लेस आएगी बाद में, वो भी आप देखिए कैसे हमारे ये आएगा। तो देखिए पूरा पोर्शन तैयार हो चुका है और बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। अब आपको कुर्ती में बीचों बीच से एक लाइन ड्रॉ करनी है और ऊपर से दो इंच आपको छोड़ देना है और अब इस डिज़ाइन को इसके ऊपर रखना है बिल्कुल बीचों बीच। नीचे भी इसके सेंटर को जरूर मिलाना। देखिए सेंटर है तो इसको यहाँ इसके सेंटर के साथ मिलाना है। अब सेंटर मिलाने के बाद इसमें दो से तीन आप पिन या फिर निडल लगा सकते हैं इस तरह से। तो ये हमारा एक जगह पर फिक्स हो जाएगा और कहीं से भी हिलेगा डुलेगा नहीं। एक यहाँ ऊपर की तरफ जरूर लगा दीजिए। देखिए ये एक जगह फिक्स हो गया है। अब एक लेस लेंगे, कोई भी लेस जो आपके पास अवेलेबल हो वो आप यूज़ कर सकते हैं। लेस अगर नहीं है तो कोई भी सिंपल पट्टी बना करके कपड़े की वो भी आप लगा सकते हैं। अब इसको कैसे लगाना है देखिए। सबसे पहले इस लेस के जो अंदर वाला कॉर्नर है उसके ऊपर से हम सिलाई लगाएंगे और आपको लगता होगा जो धागे आपके हैं दिखाई दे रहे साइड से, तो ये सभी इस लेस के नीचे कवर हो जाएंगे, ये निकलेंगे नहीं, इस बात की टेंशन ना लें क्योंकि बाद में अगर आप कपड़ा लगाना चाहें तो कपड़ा भी लगा सकते हैं। ये देखिए यहाँ पर कॉर्नर को आपको अच्छे से फोल्ड करना है जो लेस का कॉर्नर है, और यहाँ पर इसको लगा देंगे। अब फिर से कॉर्नर को फोल्ड करेंगे और इसकी दूसरी वाली साइड पर हम आ जाएंगे। अभी तक हमें सिर्फ अंदर वाले कॉर्नर में सिलाई लगाई है। ये देखिए अब इसके लेस के जो बाहर वाला कॉर्नर है इसके ऊपर से सिलाई लगाएंगे। तो जो हमारे डिज़ाइन के साइड में धागे निकले हुए थे, जो भी पार्ट था वो पूरी तरह से कवर हो चुका है। अब उसमें से कोई भी धागा वगैरह नहीं निकलेगा। तो इस तरह से इस पूरी लेस को हमें इसके ऊपर अटैच कर देना है। और इस तरह के डिज़ाइन दोस्तों डिज़ाइनर कुर्तीज़ में बहुत ही अच्छे लगते हैं, काफ़ी एक्सपेंसिव लगते हैं। आप जब भी अगर कोई भी सिंपल कपड़े से भी आप तैयार करना चाहते हैं तब आपकी बहुत ही सुंदर सी ड्रेस तैयार हो जाती है। देखिए ये तो हमने तैयार कर दिया है। अब बारी है नेक की, तो हम इसके ऊपर बोट नेक बनाने वाले हैं। तो बोट नेक के लिए देखिए हमने नेक की चौड़ाई को रखा है लगभग नौ इंच और इस नेक की चौड़ाई के साथ साथ लंबाई रखी है हमने चार इंच। इस लंबाई चौड़ाई का नेक आपको कट कर लेना है और इसको एक कपड़े के ऊपर इस तरह से लगा देना है।
अब साइड से आधा इंच का मार्जिन छोड़ा था तो इस मार्जिन को हमें अंदर की तरफ फोल्ड कर देना है। तो अब हमारा गला लगने के लिए तैयार है। बीच में एक कट डाल दिया है ताकि सेंटर के लिए ये बना रहे अच्छे से। यही कट हमने अपनी कुर्ती में भी डालना होता है और दोनों कट को आपको मैच करना होता है। और अब यहाँ से एक रफ सिलाई डाल देंगे क्योंकि बाद में ये हमारी हटाएगी सिलाई, ये सिर्फ सेंटर के लिए है ताकि गला हमारा बीचों बीच बना रहे। अब हमें अंदर से सिलाई लगा देनी है। दोस्तों आपको बहुत सारे टिप्स हम देते हैं गले के डिज़ाइन बनाने में भी, जो कि हर एक तरह की कुर्ती वगैरह बनाने में, गले वगैरह बनाने में यूज़ होते हैं। तो इन छोटे छोटे टिप्स को फॉलो करके आप अपनी stitching को और भी ज़्यादा बेहतर बना सकते हैं। गले को कट करने के बाद अंदर छोटे छोटे इस तरह से कट जरूर लगाएं, इसी से आपकी फिनिशिंग अच्छे से आएगी और गला अच्छे से अंदर की तरफ जाएगा। बीच वाले सिलाई को निकाल देना है और सिलाई निकालने के बाद यहाँ पर नाखून की मदद से अच्छे से प्रेस करेंगे तो हमारी अच्छे से इसमें फिनिशिंग आएगी। अब गले को आपको अंदर की तरफ फोल्ड करना है। फोल्ड करने के बाद अब बिल्कुल किनारे से होते हुए एक सिलाई यहाँ पर जरूर लगाएंगे। बाकी जो अंदर फोल्ड हो गया है हमारा उसमें हम बाद में तुरपाई डालेंगे। अभी के लिए इसको इतना ही रखते हैं। यहाँ पर थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है क्योंकि थोड़ा सा मोटा हो गया है बीच में, बट इसको बिल्कुल हल्के हाथ से इस तरह से फोल्ड करते हुए सिलाई लगा देनी है। ये देखिए कितने अच्छे से हमने अपने बोट नेक को बना दिया है, आप देख ही सकते हैं बहुत ही प्यारा लग रहा है बनने के बाद। ये देखिए तैयार हो गया है, लेकिन अब इसका डेकोरेशन हम करेंगे थोड़ा सा, जिसके बाद ये बेहतरीन लगेगा। तो डेकोरेशन के लिए हम यूज करने वाले हैं मीडियम साइज के बीड्स का। अगर आपके पास बीड्स नहीं है तो आप इसे पोटली बटन भी लगा सकते थे सिलाई में ही, और अगर आपके पास बीड्स नहीं है तो इतना भी इस डिज़ाइन को आप छोड़ सकते हैं, बहुत ही सिंपल सोबर लगेगा। और यह बीड्स लगाने के बाद तो ये बेहतरीन लगेगा। तो आप हो अगर आपके पास तो इनको ज़रूर ट्राई करें। मैंने यहाँ पर अब की बार दो दो के पेयर में बीड्स को लगाया है, चाहे तो सिंगली भी लगा सकते हैं, लेकिन पेयर में काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत लगेंगे ये, थोड़ा अलग यूनिक सा लुक हमारा आएगा। सभी में इसी तरह से इन बीड्स को लगा देते हैं और लगाने के बाद तो आप देख ही सकते हैं कितना ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है। बेहतरीन फिनिशिंग के साथ हमारा डिज़ाइन बन करके तैयार हो गया है। पर डिज़ाइन आपको कैसा लगा प्लीज़ हमें कमेंट में ज़रूर बताना है, और आप इस डिज़ाइन को कितना स्टार देना चाहेंगे 1 2 3 4 5, वो भी आज हमें कमेंट में ज़रूर बताना। गले से रिलेटेड आपकी कोई भी समस्या है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी तरह के और बेहतरीन डिज़ाइन के साथ। Bye bye, take care.